तो आज की video के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास एक bluetooth earphone आया हुआ है repairing के लिए। इस earphone के अंदर प्रॉब्लम ये है कि भाई इसका जो power button है ये हमारा काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ये bluetooth हमारा ऑन नहीं हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे हमें चेक करना है, कैसे repair करना है, आज की video के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो video को भाई आप शुरू से एंड तक देखिए और video को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करें, अदरवाइज़ video को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए video कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले अब हमें क्या करना है, इसको हमें खोलना पड़ेगा, तभी हम देख पाएंगे कि अंदर किस टाइप से प्रॉब्लम, कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पे इसको खोलने के लिए देखिए मेरे पास इस टाइप का ओपनर है। इस ओपनर की मदद से हम खोलेंगे, क्योंकि इस bluetooth के अंदर देखिए ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं पे भी आपको कोई पेच वगैरह नज़र नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमें सिंपली क्या करना है, ओपनर को लेना है और इस तरीके से बीच में ऐसे इसको स्पेस बनाना है। ये देखिए इस तरीके से हम लगाएंगे तो मेरा ओपनर अंदर चला गया है और इस तरीके से हम ओपनर को आगे की तरफ ऐसे खसकाते जाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें करना है। तो आप तरीके से इसको करोगे तो इसके लोगो वगैरह हमारे ब्रेक नहीं होंगे और जब हमारा काम ख़त्म हो जाएगा तो हम उसी तरीके से इसको पैक भी कर पाएंगे। अगर आप गलत तरीके से करोगे तो फिर इसके लोगो वगैरह हमारे टूट जाएंगे, फिर बाद में इसकी अच्छे से पैकिंग नहीं हो पाएगी। तो आपको तरीके से इसको खोलना भी है। तो यहाँ पे देखिए बड़े आराम से ये चीज़ें हमारी खुल गई है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको खोल लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसका मेन सर्किट है, इसको हम रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम क्या आ रही है हमें कि जब इसको हम ऑन कर रहे हैं तो ये ऑन नहीं हो रहा। तो इस bluetooth के अंदर देखिए जो हमारी power button है वो हमारी यहाँ पे है। ये देखिए ये हमारी power button है। अब इस power button के अंदर क्या होता है कि इस टाइप की जो power button होती है ना, अगर आपने कभी कीपैड वाले मोबाइल खोले होंगे तो उसके अंदर क्या होता है, कुछ इसी टाइप की बटन लगी होती है। उसके अंदर क्या होता है, एक गोल रंग की पत्ती सी होती है, वो इसके ऊपर लगी होती थी। अब ये पत्ती जो है हमारी निकल गई है, जिसकी वजह से अब ये हमारा bluetooth ऑन नहीं हो रहा है। अब वो जो पत्ती है भाई मार्केट में तो मिलती नहीं है। अगर आपके पास सेम ऐसा ही कोई डिवाइस है तो आप पुराने डिवाइस से निकाल के इसके अंदर लगा सकते हो, क्योंकि साइज़ सबका थोड़ा सा अलग-अलग होता है तो मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अगर आपको भी नहीं मिल रहा है तो किस तरीके से अब इसके अंदर हमें जुगाड़ करके इसे दोबारा से ऑन करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, तो video को बिल्कुल ध्यान से देखना। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या करना है, इसके अंदर जुगाड़ करने से पहले हमें ये कंफर्म कर लेना है कि यहाँ पे जैसे कि ये बटन है, इसके अंदर हमें टोटल चार पिन दिखाई दे रही है। तो इसके अंदर से हमें ना दो जम्फर मार के निकालने हैं बाहर, और क्योंकि हम बाहर इसके अंदर बटन को फिट करेंगे तो सबसे पहले तो हमें ये कंफर्म कर लेना है कि किन दो पॉइंट को टच करने पे ये हमारा bluetooth ऑन होता है। तो आपको इसी तरीके की कोई चिमटी लेनी है और इन चिमटी को लगा के आपको कंफर्म करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस तरीके से ये देखिए इसको हम ऐसे टच करेंगे। देखिए ये जो दो पॉइंट है, थोड़ा सा मैं और फोकस कर लूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ।
ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको थोड़ा सा जूम कर लिया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चिमटी से इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को ऐसे टच करके देखेंगे। देखिए मैं इसको टच कर रहा हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैंने टच करा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि नीले रंग की लाइट हमारी यहाँ पे जलना स्टार्ट हो गई है। इसका मतलब क्या है कि ये bluetooth हमारा ऑन हो गया है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको कंफर्म कर लेना है और अगर यहाँ से ऑन ना हो तो आपको इस साइड से टच करके देख लेना है। ये वाले जो पॉइंट होते हैं इसको टच करके देख लेना है इस तरीके से, क्योंकि सभी के अंदर ना अलग अलग पिन दे रखी होती है तो आपको करके देखना पड़ेगा। देखिए मैं इसको ऐसे टच कर रहा हूँ तो ये बंद हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये वाले दो पिन है और ये वाले दो पिन है, ये आपस में जुड़े हुए हैं। आपकी मर्जी है यहाँ से दो वायर निकाल लो या फिर यहाँ से निकाल लो, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको ना अपने bluetooth के अंदर करके देख लेने हैं। ऐसा नहीं है कि मेरे वाले में इस दो पॉइंट को या फिर इसको टच करने पे ये ऑन हो रहा है तो आपके में भी होगा, तो वो आपको ट्राई करना पड़ेगा। किसी किसी में ये होता है कि इस तरीके से जब हम टच करते हैं तब ऑन होता है, तो इसके अंदर ऐसा नहीं हो रहा है। तो सभी की वायरिंग अलग अलग होती है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इस तरीके से हमने पता लगा लिया कौन कौन से पॉइंट पे टच करने पे ये ऑन हो रहा है। तो यहाँ पे अब हमें दो पतली वायर इसके अंदर से निकालनी है सोल्ड करके। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस टाइप की देखिए जम्फर वायर होती है ये, जैसे कि ये मोबाइल वगैरह के अंदर काम करने के लिए यूज होती है। कोई भी आपको बारीक काम करना हो तो वहाँ पे हम इस वायर का यूज करते हैं। और जो भाई रिपेयरिंग का काम करते होंगे मोबाइल वगैरह या इस टाइप की चीज़ें रिपेयर करते होंगे तो उनको अच्छे से पता होगा। करेंगे इस तरीके से थोड़ी सी लंबी वायर लेंगे, इतनी इतनी वायर लेंगे लगभग, और इन वायर को निकाल के इन्हीं जो दो पॉइंट है ना जहाँ पे शॉर्ट करने पे ये ऑन हो रहा था, जब आप उस साइड लगा लो या इस साइड लगा लो, हम सोल्ड करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार यहाँ पे इन वायर को सोल्ड कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने जम्फर वायर को जोड़ दिया है, आप देख सकते हो उन्हीं दो पॉइंट पे मैंने जम्फर वायर को जोड़ा है जहाँ पे इसको टच करने पे ये हमारा bluetooth ऑन हुआ था। तो इस तरीके से मैंने वायर को जोड़ दिया। अब उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो इसका साइड वाला बटन है इसको मैं लगा देता हूँ इस तरीके से। यहाँ पे हम इसको लगा देंगे, ये मैंने लगा दिया है, ठीक है। ये काम कर रहा है, ये तो काम कर ही रहा था पहले से ही। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो वायर है ना, इसको हमें ये जो बटन है इसके साइड से देखिए हल्की सी जगह है, इसको जब हम दबाएंगे तो हल्की सी जगह निकलेगी, इसके अंदर से हमें वायर को निकाल लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम दोनों वायर को इस तरीके से निकालेंगे। ये आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों वायर हमारी बाहर की तरफ आ गई है और इसको हम दोबारा से उसी तरीके से पैक कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हमें पैक कर देना है, इसके अंदर और हमें कुछ भी नहीं करना। तो इस तरीके से हमने इसको दोबारा से उसी तरीके से पैक कर लिया है, ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पैक हो चुका है। अब यहाँ पे ना हमारे पास दो वायर आ गई है। अब इसके अंदर क्या है, या तो अगर आपके पास कोई बटन वगैरह है तो आप बटन लगा सकते हो, और अगर आपके पास बटन नहीं है तो आप सिंपली इस तरीके से दोनों वायर को टच करके भी इसे ऑन कर सकते हो। ये देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इस तरीके से जब हम दोनों वायर को ऐसे टच करेंगे तो ये हमारा bluetooth ऑन हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हो इसके अंदर नीले रंग की लाइट जल गई है। तो इस तरीके से ये ऑन हो गया, और जब हमें इसे बंद करना है तो इसी तरीके से दोनों वायर को हम ऐसे टच करके थोड़ी देर ऐसे टच करेंगे तो ये बंद भी हो जाएगा।
देखिए इस तरीके से मैं टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये बंद हो चुका है। लेकिन इस तरीके से इसे ऑन करना बंद करना काफ़ी मुश्किल होगा, तो इसलिए यहाँ पे हम एक बटन का यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम इसके अंदर कौन सी बटन यूज करेंगे, इस टाइप की बटन यूज करेंगे। ये देखिए इस टाइप की जो पुश वाली बटन होती है ना, इसको हम यूज करेंगे। और ये वाली जो बटन है आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे बड़े आराम से मिल जाएगी, या फिर जहाँ पे टीवी वगैरह रिपेयर होते हैं वहाँ पे भी मिल जाएगी। क्योंकि अगर आपने देखा होगा जो पुराने टाइम के टीवी वगैरह आते थे उसके आगे जो बटन होती थी तो उसके सर्किट के अंदर यही वाली बटन लगी होती है, ये पुश टाइप की बटन होती है। तो यहाँ पे हम इस बटन का यूज करेंगे और इसको हम साइड में रखेंगे। तो पहले थोड़ा सा ना इस बटन का थोड़ा सा काम समझ लो, इसके अंदर वायर का इस तरह जोड़नी है, क्योंकि हमारे पास टोटल यहाँ पे चार लेग हैं और उसके अंदर से जो वायर निकल के आ रही है वो हमारी दो आ रही है। तो काफ़ी सारे लोगों को इसमें भी कन्फ्यूजन होगी, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना। ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा जूम करके अच्छे से बता दूं कि किस तरीके से आपको वायर को जोड़ना है। जैसे कि अभी आपने जब bluetooth का सर्किट देखा था तो उसके अंदर भी टोटल हमारे चार पॉइंट थे और चारों पॉइंट से वो हमारा bluetooth ऑन हो रहा था, दो दो को हम जब शॉर्ट कर रहे थे। तो यहाँ पे भी वही सिस्टम है, इसके अंदर भी हमारे टोटल हमारी चार लेग है। अब चारों के अंदर देखिए दो पत्ती तो हमारी देखिए इस तरीके से मुड़ी हुई है, ये अंदर की तरफ मुड़ी हुई है इस तरीके से, और यहाँ से हम देखेंगे तो इसकी भी पत्ती अंदर की तरफ मुड़ी हुई है। तो हमें इसी साइड से वायर को जोड़ना है। आप यही दो इस वाली वायर पे जोड़ लो या फिर इस पे जोड़ लो, एक ही बात है। जैसे कि मैंने अंदर आपको शॉर्ट करके दिखाया था, यही आप उस दो पॉइंट पे शॉर्ट कर लेते या फिर जहाँ पे मैंने वायर जोड़ी है उस पर शॉर्ट कर लेते, तो एक ही बात है। तो आपको इस तरीके से वायर को जोड़ना है, आपको इस तरीके से वायर को नहीं जोड़ना कहीं आप एक वायर इस पर जोड़ दो और एक इस पर जोड़ दो, तो यहाँ से ये हमारा काम नहीं करेगा, क्योंकि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट आपस में जुड़ा हुआ है। तो हमको इस वाले पॉइंट पे और इस वाले पॉइंट पे जोड़ना है। और पहचान मैंने आपको बता दी कि ये अंदर की तरफ, ये देखिए इस तरीके से ये मुड़ी हुई है, इसकी पत्ती अंदर की तरफ मुड़ी है। इसको हम देखेंगे पलट के तो यहाँ पे भी इसकी पत्ती मुड़ी हुई है। तो इस तरीके से आपको इसके अंदर जोड़ना है। हमें अब इसके अंदर क्या करना है कि इसके जो ये पॉइंट है इसको हम कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें कट करना है, ये हम इसको एक्स्ट्रा लेग को कट कर लेंगे, चारों को हमें कट करना पड़ेगा। ये मैंने यहाँ से कट कर लिया है और कट करने के बाद हमें क्या करना है, सिंपली इसको यहाँ पे इसे चिपकाना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने फेविक्विक से बटन को यहाँ पे फिक्स कर लिया है, तो यहाँ पे हमारा बटन लग चुका है। अब उसके बाद जिस दो पॉइंट पे मैंने वायर को जोड़ने को बोला था उसी दो पॉइंट पे हमें वायर को यहाँ पे सोल्ड करना है। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इस वायर को यहाँ पे जोड़ लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से मैंने बटन के अंदर इन वायर को जोड़ लिया है। अब यहाँ पे वायर को जोड़ने के बाद ना ये जो एक्स्ट्रा वायर है ये हमें बाहर की तरफ अच्छी नहीं लग रही, तो हम क्या करेंगे, इस वायर को अंदर की तरफ डालेंगे। अब ये ऐसे तो अंदर जाएगी नहीं, अगर हम यहाँ से अंदर डालना चाहें तो अंदर तो जाएगी नहीं। तो हमें क्या करना है, एक बार इसको फिर से खोलना है। ये देखिए इस तरीके से हम खोल के इस वायर को अंदर की तरफ खींच लेंगे। हमने खोल लिया इसको और उसके बाद यहाँ पे हमें चिमटी लेनी है और चिमटी से ना इस वायर को अंदर की तरफ खींच लेना है। ये जो एक्स्ट्रा वायर है दोनों को हम अंदर की तरफ खींच लेंगे। जैसे ये देखिए मैंने दोनों वायर को अंदर की तरफ खींच लिया है और इसको हम बीच में रख के दोबारा से पैक कर देंगे।
ये देखिए इस तरीके से हमें पैक कर देना है दोबारा से उसी तरीके से। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये वायर हमारी अंदर चली गई है, तो अब हमें इतनी खास दिखाई नहीं दे रही है। तो इस तरीके से ये जो हमने बटन है इसको लगा लिया है। अब देखिए इसको मैं ऑन करके आपको दिखाना चाहूँगा। मैंने बटन को प्रेस करा, ये देखिए मैंने जैसे बटन को प्रेस करा तो ये हमारा bluetooth ऑन हो गया है। फिर से देखिए मैं इस बटन को दोबारा से दबाऊंगा तो यहाँ पे देखिए रेड लाइट जलेगी और ये बंद हो जाएगा। ये देखिए, तो इस तरीके से अब इसका सारा काम हमारे इसी बटन से होगा। इसको बंद करने का काम भी इसी बटन से होगा, चालू करने का काम भी इसी बटन से होगा। तो इस तरीके से अगर आपके पास भी कोई ऐसा bluetooth earphone है जिसकी बटन काम नहीं कर रही है तो आप इस तरीके से उसके अंदर अलग से बटन लगा के अपने bluetooth को दोबारा से यूज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये video पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर ज़रूर करें, और चैनल पे नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।